हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट टाइम हमने इलेक्ट्रिक एनर्जी तक कंप्लीट किया था, अब हम आगे कंटिन्यू करते हैं। तो ये न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है, ये हम देखते हैं, फिर उसके बाद सेफ्टी फ्यूज़, वो लास्ट टॉपिक आपका, उसके बाद आपका चैप्टर कंप्लीट। तो आप एनसीईआरटी के इन टेक्स्ट आउट टेक्स्ट सभी क्वेश्चन कीजिए, साथ में इस बुक के हर एक क्वेश्चन को आपको सोल्व आउट करना है। कोई प्रॉब्लम है तो उसकी पिक मेरे पास व्हाट्सअप कर दीजिए, फिर आप कॉल कर लीजिए या मैं कॉल करके आपको बता दूंगा, ठीक है, उसका सॉल्यूशन। तो टेंशन नहीं लेने का, सोल्व करने का हर एक न्यूमेरिकल, ठीक है बच्चों। तो चलो मेरे साथ बुक निकालिए और करते हैं न्यूमेरिकल, समझते हैं अच्छे से क्या है। A torch bulb is rated at 2.5 volt 500 milli ampere, find the power and the resistance. तो हमें एक टॉर्च का बल्ब दिया गया है जिस पे ढाई वोल्ट ये प्रिंटेड है, उसके ऊपर छपा हुआ है, 500 मिली एम्पियर भी उस पर छपा हुआ है। तो इसका मतलब है ये जो बल्ब है ये ढाई वोल्ट पे काम करेगा और 500 मिली एम्पियर इसको करंट चाहिए कम से कम अच्छे से काम करने के लिए, ये इसका मतलब है। तो हमें पावर निकालनी है, तो पावर क्या फॉर्मूला आई स्क्वायर are भी है हमारे पास, पावर का फॉर्मूला आई वी भी है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखें तो हमें वी पता है और हमें आई पता है, इसलिए हम ये इस फॉर्मूले को यूज़ करेंगे। तो आई की जगह आप 0.5 जो 500 मिली एम्पियर है अगर उसे एम्पियर में लिखें तो 0.5 एम्पियर होता है, और ढाई वोल्ट 2.5 वोल्ट लिख दीजिए तो आपको ये आ गया 1.25 वाट। तो ये वाट कैसे आया आपको पता है, वी और ए, जो वी ए इसको इकट्ठा क्या लिखा जाता है, वाट। क्लियर। तो 1.25 वोट का ये बल्ब है। अब हमसे ये पावर आ गई, सेकंड केस में रेजिस्टेंस पूछा है। अब हमें वी भी पता है, हमें आई भी पता है, तो जो ओम्स लॉ होता है उसके according V is equal to I R, तो R is equal to V by I, तो आप इसमें पुट कर दीजिए तो आपको ये आंसर मिल जाएगा 5 ओम। तो यानी जो बल्ब है हमारे पास उस बल्ब का रेजिस्टेंस है 5 ओम और उस बल्ब की पावर है 1.25 वोट। तो 1.25 वोट पा-, पावर का जो बल्ब होगा वो अगर ढाई वोल्ट पे काम करता है तो उसे 500 मिली एम्पियर करंट अपने में से पास करना होगा इतने वोल्टेज के लिए, तभी उसकी पावर 1.25 वोट बनेगी। ओके, तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a 100 watt electric bulb is lighted for 2 hours daily. भाई एक 100 वाट का बल्ब है, रोज़ 2 घंटे उसको जलाया जाता है, यूज़ किया जाता है। एंड 440 वाट बल्ब, और चार चालीस वाट के बल्ब है जिनको एवरी डे 4 आवर्स, रोज़ 4 घंटे के लिए यूज़ किया जाता है। Calculate the energy consumed in kilowatt hour. Kilowatt hour में एनर्जी आपको निकालनी है इन 30 डेज। तो 30 दिनों में ये सभी के सभी बल्ब मिलके टोटल 100 वाट के भी और 40 वाट के भी कितनी एनर्जी कंज्यूम करेंगे, यानी कितना हमारा बिल आएगा, कितनी यूनिट निकल जाएगी मीटर में, वो हमें बताना है।
तो देखिए, अगर हम बात करें एनर्जी कंज्यूम, तो एनर्जी जो कंज्यूम होती है उसका फॉर्मूला होता है पावर इंटू टाइम। तो पावर आपको पता रही हंड्रेड वाट का टू आवर्स, तो आपको पता है किलो वाट आवर में आंसर निकालना है तो पहले वाट को किसमें बदलेंगे, किलो वाट में। तो एक वाट इज इक्वल टू होता है one by thousand kilo watt, okay. तो हंड्रेड इंटू में वन बाई थाउजेंड करेंगे तो वो वाट का किलो वाट बन जाएगा। तो ये बन गया यहाँ पे, तो हंड्रेड बाई वन थाउजेंड और इंटू में टाइम कर दो, तो ये तो आ गई पावर किलो वाट में और ये टाइम, तो किलो वाट किलो वाट आवर बन गया। और इसे सोल्व आउट करो तो आंसर आएगा zero point two kilo watt hour. तो यानी सौ वाट का बल्ब जो रोज जलता है दो घंटे के लिए, तो उस दो घंटे में वो कितनी एनर्जी कंज्यूम करता है, zero point two kilo watt hour, यानी जीरो पॉइंट टू यूनिट, एक यूनिट भी पूरी नहीं। आगे देखिए फोर फोर्टी वाट बल्ब, तो चालीस वाट के चार बल्ब है, तो एक चालीस वाट का तो चार कितने वाट के हो गए टोटल अगर निकालें तो वन सिक्सटी वाट, तो फोर्टी की किससे मल्टीप्लाई करते फोर से, तो ये तो आ गई टोटल वाट, सभी की वाटेज आ गई मिलके। और आपका रोज चार घंटे यूज़ होता है तो चार घंटे से मल्टीप्लाई कर दो तो एनर्जी निकल जाएगी। और थाउजेंड से डिवाइड क्यों किया, किलो वाट में कन्वर्ट करने के लिए, तो फोर्टी इंटू फोर तो आया चारों बल्ब की पावर इन वॉट, और वॉट को किलो वाट में चेंज करने के लिए थाउजेंड और टाइम से मल्टीप्लाई कर दो तो आ गई एनर्जी। तो ये आ गई zero point six four kilo watt hour. तो ये zero point six four unit भी आप इसे बोल सकते हैं, इतनी यूनिट हमारी निकल गई एक दिन की। तो एक दिन की ये तो इसकी निकली है और इसकी भी निकालो तो दोनों को जोड़ दो, दोनों को जोड़ोगे जीरो पॉइंट टू प्लस में जीरो पॉइंट सिक्स फोर, तो ये आ गई टोटल एनर्जी जो कि आपके चार चालीस वाट के और एक सौ वाट का। तो टोटल पाँच बल्ब जो मिलके एनर्जी कंज्यूम कर रही है रोज एक दिन में जो कंज्यूम कर रहे हैं, तो वो कर रहे हैं इतनी। तो तीस दिन के लिए रोज़ इतनी कंज्यूम करेंगे तो इसको तीस बार जोड़ दो या इसको तीस से मल्टीप्लाई कर दो, तो आंसर आएगा twenty five point two kilo watt hour. तो यानी पच्चीस पॉइंट दो यूनिट, लगभग पच्चीस यूनिट आपकी निकल जाएगी। अब एक यूनिट का देख लो कितना बिल होता है, तो पच्चीस से गुणा कर दो उससे, तो आपका बिल पता चल जाएगा, इतने पैसे आपके लगेंगे। उम्मीद करता हूँ ये भी समझ में आया होगा आपको अच्छे से। इस प्रकार आप इसे सोल्व आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a forty watt lamp require zero point one eight two ampere of current at two twenty volt. क्या कहा गया, चालीस वाट का लैंप है और वो इतना करंट चाहता है, दो सौ बीस वोल्ट अगर आप उसे देंगे तो वो इतना करंट लेता है, आप ये कह सकते हैं, या इतने करंट की उसे आवश्यकता है अपने को फुल्ली ऑपरेट करने के लिए, यानी पूरी चालीस वाट पावर देने के लिए दो सौ बीस वोल्ट अगर आप वोल्टेज देते हैं तो इतने करंट की रिक्वायरमेंट है, तब जाके वो चालीस वाट का बल्ब बनेगा। अगर इससे कम आपने करंट प्रोवाइड कर दिया इतनी वोल्टेज के साथ तो पावर चालीस वोल्ट नहीं रहेगी, उसकी चालीस वोल्ट से कम हो जाएगी, यानी वो पूरा जितनी ब्राइटनेस देता है चालीस वोल्ट की उतनी ब्राइटनेस ना देके उससे कम देगा अगर आपने करंट इससे कम दिया। तो ये इसका मतलब है इस लाइन का कि हाँ चालीस वाट का लैंप है और दो सौ बीस वोल्ट पे काम करता है और इतना करंट उसे चाहिए अपने आप को चालीस वाट का बनाने के लिए, ठीक है, पूरा चालीस वोल्ट दिखाने के लिए। ऐसे ही while a sixty watt Lamp required 0.272 ampere. जो 60 वोल्ट का बल्ब है उसे इतना करंट चाहिए, ठीक है, 220 वोल्ट पे काम करता है वो भी। तो अपने आप को 60 वोल्ट दिखाने के लिए कि मैं 60 वोल्ट का ही हूँ, तो 220 वोल्ट प्रोवाइड कीजिए with this much current. Okay, if a if a 40 watt lamp and 60 watt lamp are connected in series. अब क्या किया, 40 और 60 दोनों को सीरीज में जोड़ दिया और 220 वोल्ट लाइन से ही जोड़ दिया दोनों को। तो आपको पता है सीरीज में वोल्टेज सेम नहीं रहती, वोल्टेज बढ़ जाएगी। तो एक बात तो आपको दिमाग में लेनी है, आ जानी चाहिए कि अगर ये दो लैंप है, अकेला मांग रहा था 220, ये भी अकेला 220, आपने तो दोनों को ही 220 दे दी। ऐसे सोचिए, इमेजिन कीजिए, ठीक है, ऐसे। तो अब इसको तो कम मिली होगी, इसको भी कम 220, यानी दोनों की जुड़ के 220, इसको we one volt मिली होगी, इसको V two, V one plus V two मिल के 220 बनेगा, ठीक है। तो यानी अकेला we one दो सौ बीस से कम है, अकेला we to भी 220 से कम है, तो वोल्टेज कम दे दिया आपने, वोल्टेज कम दे दी तो पावर का फॉर्मूला होता है we into आई, ठीक है ना। तो वोल्टेज कम है तो अब फर्क पड़ेगा, ठीक है, ये बात मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, क्योंकि पूरा 40 या पूरा 60 का काम तब करेगा वो जब 220 तो वोल्ट मिले उसे और जितना करंट चाहिए उतना करंट मिले, ठीक है। अब यहाँ पे आपने करंट तो लो देखेंगे कितना आएगा, लेकिन इस चीज़ में आपने फ़र्क ज़रूर डाल दिया किसमें, 220 ना देके आपने कम वोल्टेज दे दी। तो power is equal to V into I. अगर आपने देखो, आप अभी भी चाहते हैं कि 40 वाट और 60 वाट का उतने का ही काम करता रहे तो क्या होना चाहिए, थोड़ा दिमाग लगाइए। तो देखिए पावर का फॉर्मूला है वी आई, चलो आपने वी घटा दिया, यानी we one अकेले एक बल्ब जो फर्स्ट था उसको we one voltage मिली है जो 220 से कम है, तो आप करंट बढ़ा दो तो भी तो पावर 40 आ सकती है। ओके, तो जितना आप ये घटाएंगे उतना इस तरह से इसको बढ़ाइए कि इनकी प्रोडक्ट फिर से 40 वोल्ट आंसर ही दे। ऐसा ही दूसरे के साथ होगा। तो देखो करते हैं, चलो देखते हैं क्या होता है, आगे देखते हैं क्या पूछा गया है। ओके, सीरीज में जोड़ दिया, how many amperes of current will flow through each lamp. तो बताइए कितना करंट दोनों लैम्प से फ्लो करेगा, हमसे तो केवल अभी ये पूछा गया है, ठीक है ना। तो चलो देखते हैं रेजिस्टेंस कितना है 40 वोल्ट के बल्ब का, क्योंकि अगर हमें अब ये जो दो बल्ब है, अगर हमें ये रेजिस्टेंस दिए होते आर वन are to और वोल्टेज दे रखी है 220, ठीक है, और आर वन are to अगर हमें पता चल जाए तो दोनों को जोड़ देंगे तो आर इक्विवेलेंट पता चल जाएगा, यानी आर टोटल पता चल गया, टोटल वोल्टेज पता चल गई, तो टोटल करंट आपको पता चल जाएगा, और सीरीज में करंट सेम रहता है। तो ये हमारा मकसद है, ये हमारी अप्रोच है, इस तरीके से हम इसे सोल्व आउट करेंगे। ओके बच्चों, तो चलो करते हैं, आर वन निकालते हैं। पावर का फॉर्मूला, पावर पता है हमें क्वेश्चन में, हमें वी पता है, हमें आई पता है, इतना चाहिए। तो हम power is equal to ये आपका वी स्क्वेयर बाई are, ये फॉर्मूला यूज़ करें तो R one is equal to V square by P, तो ये आर वन आपको मिल जाएगा। 220 का स्क्वायर बटे में चालीस कर दीजिए, ये आ गया 1210 ओम, ठीक है। 40 वोल्ट वाला जो बल्ब है उसका 1210 ओम रेजिस्टेंस है, और 60 वोल्ट का जो बल्ब है उसका रेजिस्टेंस आपका आ गया 2420 बटे तीन। टोटल रेजिस्टेंस आएगा, दोनों को, इन दोनों को ऐड कर दो आप, इन दोनों को ऐड कर दीजिए तो टोटल रेजिस्टेंस आ गया ये, ये आएगा 6050 बटे में तीन, ठीक है। ये अब आपको चाहिए करंट, तो अब देखो टोटल वोल्टेज 220 आपको पता है, टोटल रेजिस्टेंस आपको पता चल गया, we by are कर दो, करंट आ गया 0.11 एम्पियर्स, ठीक है। तो जो करंट है हर एक बल्ब में से 0.11 गुजरेगा, जबकि देखिए रिक्वायरमेंट देखिए, ये आपकी बुक में बता नहीं रखी जो बातें मैं बता रहा हूँ, ये ध्यान रखिए। यहाँ जीरो पॉइंट वन एट की रिक्वायरमेंट है और जा रहा है जीरो पॉइंट वन वन, तो करंट कम है। ऐसे ही इसकी zero point two seven two की रिक्वायरमेंट है, जा रहा है जीरो पॉइंट वन वन, तो दोनों को जो करंट है वो कम मिल रहा है, कम मिल रहा है तो दोनों पूरी वाटेज यानी पूरा 40 पूरा 60 वाट का काम ना करके इससे कम वाटेज का काम करेंगे ये, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ बच्चों ये भी आपको समझ में आया। सेम इसी प्रकार आप पैरेलल कॉम्बिनेशन में अगर आप इनको पैरेलली जोड़ दो, फिर से इनका resistance R one R two तो वही रहेगा, वही रहेगा, बस रेसिप्रोकल करके ऐड कर दो तो आपको क्या मिल जाएगा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मिल जाएगा। देखो रेसिप्रोकल करके ऐड कर दिया, वही वैल्यू है 1210 और 2420 बटे तीन, तो उल्टा हो गया तीन बटे चौबीस सौ बीस। सोल्व कर दीजिए, ये आ गया आपका आर इक्विवेलेंट, ये आ गया चार सौ चौरासी ओम। पैरेलल में अगर यही दो बल्ब पैरेलल में कनेक्ट होते हैं 220 वोल्टेज आप सप्लाई इनको देते हैं, तो अब we by are कर दीजिए, सप्लाई वोल्टेज वही दो सौ बीस बटे चार सौ चौरासी, तो अब देखिए जीरो पॉइंट फोर फाइव। अब जो करंट है, हाँ भाई टोटल करंट 0.45 है, यानी अब इस कंडीशन में दोनों बल्ब 40 वोल्ट के बल्ब की तरह काम करेंगे, सीरीज में नहीं करेंगे। देखो क्यों करेंगे समझाता हूँ। अगर आपने दोनों बल्ब को पैरेलल में जोड़ दिया और 220 वोल्ट आपने दे दिया दोनों को, तो इसको भी 220 पैरेलल में वोल्टेज सेम रहती है, इसको भी 220, तो एक कंडीशन तो पूरी होगी 220 की दोनों की। करंट यहाँ से आ रहा है जीरो पॉइंट आपका कितना था, ये था फोर फाइव, तो जीरो पॉइंट फोर फाइव आपका करंट आएगा, तो ये जीरो पॉइंट फोर फाइव ऊपर वाले में भी चला जाएगा और नीचे वाले में, यानी बट जाएगा। बटेगा तो जीरो पॉइंट फोर फाइव जो करंट है वो zero point two seven two और जीरो पॉइंट आपका कितना था वन एट टू, इसको जोड़ लीजिए, या तो इसके बराबर होगा या इससे ज़्यादा होगा, ठीक है। तो जहाँ तक है बराबर ही होगा इसके, और यानी ये ले लेगा अपना zero point one eight two ये ले लेगा zero point seven two seven. भाई देखो वोल्टेज भी 220 मिल गई, करंट भी जितना चाहिए था उतना मिल गया, तो ये पूरा का पूरा जितनी वाटेज थी उतनी वाटेज शो करेगा। तो ये 40 का तो 40 वाट की ग्लो देगा और ये 60 है तो 60 वाट की, यानी पैरेलल में ग्लो पे कोई फर्क नहीं पड़ता। और इसीलिए हमारे घरों में पैरेलल कॉम्बिनेशन यूज होता है, ताकि जो ग्लो, जो बल्ब 100 वाट का वो 100 वाट की ही लाइट छोड़े, 100 वाट जितनी है, ये नहीं कि 100 वाट का और काम कर रहा है 40 वाट के बल्ब की तरह। सीरीज में ये चीज़ हो जाती है कि 100 वाट का बल्ब आपका 40 वाट की तरह काम कर जाए, 20 वाट की तरह काम कर जाए, ये सीरीज में पॉसिबल है। पैरेलल में ऐसा पॉसिबल नहीं है। पैरेलल कॉम्बिनेशन में सभी को वोल्टेज सेम मिलेगी ऑटोमेटिक। इस तरह से सभी मिलके इक्विवेलेंट बनाएंगे कि करंट की वैल्यू को इस तरह से सेट करेंगे कि जिसको जितना चाहिए उतना करंट लेगा, उतना खींच लेगा, और उतना ही करंट मिल गया, जितनी वोल्टेज चाहिए थी उतनी वोल्टेज मिल गई, तो जितनी वाट का है उतनी वाटेज शो करेगा। इसीलिए हमारा पंखा, फ्रिज, सब कुछ जितने पावर के होते हैं उतनी पावर पे वो चलते हैं, वो बिल्कुल अच्छे से ऑपरेट होते हैं पैरेलल में। तो हमारे घरों में पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है, सीरीज कॉम्बिनेशन नहीं होता। तो उम्मीद करता हूँ बच्चों समझ में आ रहा है बहुत अच्छे से आप लोगों को। समझ में आए तो ज़रूर बच्चों एक तो ना आप कमेंट्स ज़रूर किया करो, ताकि मेरे को पता चले हाँ इतने बच्चों ने देखा और इन्होंने देखा, ठीक है ना। जिन बच्चों ने देखा है वो ज़रूर कमेंट्स करें कि आपको कैसा लगा, कैसा समझ में आया, कैसा नहीं, ठीक है। कोई और प्रॉब्लम है तो मेरे पास व्हाट्सअप पे आप शेयर कर सकते हैं, ऐसा ज़रूर किया करो ताकि मेरे को पता चल चुके चल सके कितने बच्चे ने लेक्चर को अटेंड किया है और किन्होंने किया है, आप लोगों के नाम भी मैं जान सकूँ, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे बेटा <clears throat> अब ये जो न्यूमेरिकल है आगे के, ये आपको खुद करने हैं, क्योंकि बिल्कुल अच्छे से मैंने टॉपिक समझा दिया, आपको फॉर्मूलाज पता है, तो ये न्यूमेरिकल आपकी बुक में है, ये आपको लोगों को खुद करने हैं, जो नहीं समझ में आए मेरा मैं करवा दूंगा, ठीक है। तो उस चीज़ की आपको टेंशन नहीं लेनी है, लेकिन कोशिश ज़रूर कीजिए, नहीं होता तो हम करवाएंगे। अब देखिए सेफ्टी फ्यूज़, जो फ्यूज़ होता है घर में वो एक सेफ्टी डिवाइस के तौर पे यूज़ होता है इलेक्ट्रिकल सर्किट में। जैसे आजकल तो आप ये एमसीबी बोलते हैं, ठीक है, वो भी यूज़ हो रही है। उससे पहले फ्यूज़ होता था गांव वगैरह में, आज भी कल आजकल भी शायद फ्यूज़ यूज़ करते हैं। तो फ्यूज़ क्या होता है, जैसे चीनी मिट्टी की कटोरी वगैरह आती है, ये कप वगैरह आते हैं, तो ऐसे ही चीनी मिट्टी के पत्थर से आपके ये फ्यूज़ जो है सेफ्टी डिवाइस बनी होती है। और इसके अंदर दो टर्मिनल होते हैं, T one T two. Symbol इसका ये है, ठीक है, ये इसका सिंबल है। तो ये सिंबल आप ध्यान रखना फ्यूज़ का। और दिखने में कुछ ऐसा होता है रियल में, ये रहा। तो ये देखिए यहाँ पे समझिए, यह चीनी मिट्टी का जो पत्थर होता है उससे बना हुआ है और ये इंसुलेटर होता है, इसमें करंट पास नहीं होता। तो यहाँ पर ये एक कॉपर के टर्मिनल लगा दिए टी वन टी टू, और ये दोनों आपस में कनेक्टेड नहीं है, यानी इन दोनों को आप वायर के जरिए, कॉपर वायर या ये सॉरी कॉपर वायर भी यूज़ कर लेते हैं, लेकिन एक्चुअल में जो आपकी बुक के अकॉर्डिंग क्या यूज़ होना चाहिए, कॉपर वायर ना यूज़ होकर आपका एलोय होता है, टीन और लेड का बनता है जो, ठीक है, उसका मेल्टिंग पॉइंट लो होता है, उसे यूज़ किया जाता है। तो ऐसे इनको जोड़ दिया जाता है और फिर सर्किट में लगाया जाता है। तो यहाँ मान लो ये लाइव वायर है, तो लाइव वायर से जो करंट है फिर ऐसे गुजर के फिर आगे जाएगा, किसके थ्रू? इसके थ्रू होकर, ठीक है ना। तो अगर मान लो पीछे से करंट बाय चांस कोई फ्लक्चुएशन होगी, वोल्टेज कम ज़्यादा होगी, या कैसे भी कहीं ना कहीं कोई लाइन ऐसी जुड़ गई जिससे करंट ज़्यादा हो गया, तो हमारे घर में करंट ज़्यादा आने के कारण जो डिवाइसेस हम यूज़ कर रहे हैं, टेलीविज़न वगैरह, कंप्यूटर वगैरह, कुछ भी, तो हो सकता है, पॉसिबल है, या चलो इन चीज़ों को भी अगर आप छोड़िए, इनमें तो चलो हम रेक्टिफायर सर्किट वगैरह यूज़ भी करते हैं, और भी रेगुलेट, वोल्टेज रेगुलेटर भी हो जाता है। जैसे आपका फ़ैन है, आपका फ्रीज है, अगर उनमें वोल्टेज रेगुलेटर नहीं है और ऐसे फ्लक्चुएशन हो गई तो ये डिवाइसेस आपकी बर्न आउट हो सकती है, जल सकती है, ठीक है। तो उन सभी डिवाइसेस को नुकसान पहुँच सकता है, ठीक है ना, वो डैमेज हो सकती है। तो उन्हें बचाने के लिए हमें कुछ ऐसा करना होगा कि अगर वोल्टेज पीछे फ्लक्चुएट कर रही है, ज़्यादा भी आ जाती है, तो जो करंट आ रहा है वो करंट आगे बाकी डिवाइसेस तक ना जा पाए। तो ऐसी डिवाइस हमने बीच में यूज़ कर दी, ये वायर हमने यूज़ कर दी बीच में, ठीक है, जिसका मेल्टिंग पॉइंट लो है, तो ज़्यादा करंट आने पर ये जो वायर है ये बर्न आउट हो जाती है, जल जाती है और यहाँ से ब्रेक हो जाती है। जहाँ जहाँ मैं हरा कर रहा हूँ तो ये दो हिस्सों में टूट गई एक तरह से। कैसे? तो देखिए कुछ ऐसा हो गया, ऐसे ब्रेक हो गई। तो अब यहाँ से जो करंट आ रहा था वो करंट अब आगे नहीं जा पाएगा और हमारी सभी डिवाइसेस सेफ है, बच गई। ओके, इस तरह से यूज़ होती है। तो ये पोर्सलेन इंग्लिश में बोलते हैं, चीनी मिट्टी का जो, तो ये एक ग्रिप है, ये केसिंग है, ठीक है, और इसमें ये क्लैंप है, और ये दिखा रखा है लाइव वायर। तो यहाँ से ऐसे दिखा, इन्होंने इसके अंदर दिखा रखा है कि इधर से जोड़ लो, इन्होंने इस चीज़ को दिखा रखा है, ठीक है। तो वास्तव में इधर से या इधर से आप किसी भी तरफ से दिखा सकते हैं लाइव वायर को। तो ये आपका काम करता है ऐसे। और ऐसे ही एमसीबी होती है, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, सर्किट को ब्रेक करने के लिए कुछ समय के लिए। और इनके ऊपर रेटिंग होती है इनकी one ampere, two ampere, three ampere, five ampere, ten ampere. तो आमतौर पे घरों में पाँच एम्पियर रेटिंग वाली एमसीबी या फिर ये आपके फ्यूज़ वायर यूज की जाती है। तो बच्चों ये पढ़िए, कुछ ना समझ में आया मुझसे आप पूछिए। ओके।